Hello friends, welcome back to DG's home. आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हमारे नए OTG की, जो कि 25 लीटर का है और इसका मॉडल नंबर है HD6975। ये हमने टाटा क्लिक वेबसाइट से ख़रीदा है और इसका प्राइस अप्रॉक्सीमेटली 6900 यानी 6900 रुपये है। आप टाटा क्लिक से भी देख सकते हैं या आप कोई दूसरी वेबसाइट से भी देख सकते हैं। तो चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये किस पैकेजिंग में आया है। एक्चुअली इसके ऊपर भी एक और कार्टन था जो कि हम लोग ने रिमूव किया और ये फिलिप्स का कार्टन, इनर कार्टन है जो कि आप देख सकते हैं। इसकी पैकेजिंग ठीक ठाक थी, लेकिन कहीं कुछ जगह पे आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा इसमें डेंट आया है। पैकेजिंग अंदर की इस प्रकार से है, जहाँ पे आजू बाजू में दोनों थर्मोकॉल हैं और ये रैपर में लिपटा हुआ है हमारा OTG। इसके साथ साथ हम लोग को इसके दो टोंग्स आए हैं, एक ग्रिल आई है और साथ में एक Crumb Tray आया है और एक Baking Tray आई है। आप देख सकते हैं पीछे की तरफ में थोड़ा सा अच्छी पैकेजिंग होने के बाद भी इसमें थोड़े से डेंट हैं, बट ओवरऑल बाहर की पैकेजिंग बिल्कुल परफेक्ट थी। तो चलिए अब हम इसका लाइव डेमो करके चेक करते हैं कि एक्चुअली ये परफॉर्मेंस में कैसा है और इसमें क्या-क्या फंक्शंस आए हैं। तो हमने इसकी अनपैकिंग कर दी है। तो ये OTG दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है हम लोगों को, काफ़ी सिंपल लग रहा है। इसमें तीन बटन्स और दो नॉब्स हैं। तीन बटन में एक स्टार्ट स्टॉप, दूसरा लाइट, तीसरा फंक्शन का है, जो मुझे लगता है इसके जो 10 प्रीसेट मेन्यूज़ दिए हैं वो उसका बटन है। आ, एक है टाइमर का नॉब, दूसरा है टेम्परेचर का, जो कि हम अपने हिसाब से ऑटो ट्यून कर सकते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी सिंपल लग रहा है। तो अब इसको हम चालू करके देखते हैं कि इसका लाइट का फंक्शन कैसा है और इसमें फंक्शंस का डिस्प्ले कैसा रहता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसको स्टार्ट करके देखता हूँ मैं कि इसका डिस्प्ले कैसा है दिखने में। तो डिस्प्ले इसका ब्लू कलर का है, जो कि काफ़ी सिंपल है ओवरव्यू में। इसमें 10 प्रीसेट मेन्यूज इनके दिए हुए हैं, जैसे bake, broil, toast, grill, pizza. तो काफ़ी सिंपल है। टाइमर भी दिया हुआ है कि कोई किस चीज़ में क्या-क्या टाइम और किस चीज़ में क्या टेम्परेचर लग रहा है। तो अब हम इसका लाइट का फंक्शन भी एक बार देख लेते हैं कि इसका लाइट का फंक्शन कैसा है। तो लाइट काफ़ी अच्छी दिख रही है, ओवरऑल पूरा ब्राइट हो गया अंदर का उसका। एंड आप देख सकते हैं कि मतलब इसमें जो ग्रिल है या जो Baking Tray है वो काफ़ी सही से नज़र आ रही है। तो अगर हम कुछ सामान डालेंगे तो ऑब्वियसली वो भी किस कितना बन चुका है, कितना प्रिपेयर हो चुका है, वो भी हमको बड़ी आसानी से नज़र आएगा। सो हम लोग ने जब दूसरे भी OTG देखे थे तो हमको लाइट का फंक्शन दूसरे OTG में नहीं मिला था। तो हम लोग ने फिर इसको लेने का सोचा कि इसमें लाइट का फंक्शन भी है तो हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और ये 1500 वाट का भी है, जो कि हम लोग की नीड्स को फुलफ़िल करेगा।
तो फ्रेंड्स, इसका आप अंदर खोल के भी देख लेते हैं कि इसकी जो तीन ट्रे आई हैं उन ट्रे की क्वालिटी कैसी है। तो जो पहली ट्रे है वो है ग्रिल ट्रे, दूसरी ट्रे जो है वो है
Baking tray और तीसरी ट्रे जो है वो Crumb Tray है। तो ग्रिल ट्रे में हम जो भी कुछ grilling का डिशेस बनाना है वो बना सकते हैं। दूसरी ट्रे में Baking Tray जो है जिसमें केक वगैरह हम बना सकते हैं। और तीसरी ट्रे Crumb Tray है कि कुछ भी अगर नीचे गिर जाए तो Crumb Tray को निकाल के हम सीधा उसको हम बाहर रख दें उसको। तो काफ़ी सिंपल ट्रेस हैं, काफ़ी ड्यूरेबल लग रही है मुझे बिकॉज़ स्टील वगैरह की हैं, तो काफ़ी अच्छा है। इनका सेगमेंटेशन भी अच्छे से किया हुआ है कि हाई रैक में रखना है कोई चीज़ तो लो रैक में रखना है, तो वो सब भी चीज़ काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं इसके साथ दो टोंग्स आए हैं। एक तो Baking Tray को पकड़ने के लिए एक Tong है, दूसरा जो एक और कुछ लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है वो है रोटिसरी, जो कि सारे माइक्रो सारे OTG में नहीं मिलती है, तो इसमें रोटिसरी भी दिया हुआ है, जो कि कुछ हमको नॉनवेज वगैरह हमको प्रिपेयर करना हो तो उसके लिए ये शायद काम आता है ये। तो रोटिसरी भी है, साथ में उसका Tong भी दिया हुआ है उसको निकालने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये तो हम लोग का बताना हो गया कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ आई है। अब हम इसमें लाइव डेमो करते हैं कुछ डिश बना के कि एक्चुअली इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो चलिए हम लाइव डेमो पे जाते हैं अब सीधा। तो फ्रेंड्स, OTG में कुछ भी चीज़ बनाने से पहले उसको Preheat करना पड़ता है, तो मैंने लास्ट वाला ऑप्शन इसमें चुन लिया है Preheat का। अब मैं इसको 10 मिनट के लिए Preheat करूँगा, उसके बाद मैं अपनी डिश बनाना चालू करूँगा।
तो फ्रेंड्स, हम लोग आज बनाने जा रहे हैं हमारी पटेटो वेजेस की एक डिश जो कि काफ़ी सिंपल है बनाने में। तो हम लोग इसको बेक करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इसका फाइनल आउटकम कैसा रहेगा। तो हमने इसको 10 मिनट के लिए baking में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, जब हमने 10 मिनट में इसको baking के लिए डाला तो जब हमने देखा निकाल के इसको, तो ये प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर नहीं हुआ था।
तो मैंने सेकंड टाइम इसको बेक करने लगाया, क्योंकि पहली बार में ये प्रॉपर बेक नहीं हुआ था। इसके बाद जब हमने इसको टूथपिक से चेक किया तब ये प्रॉपरली बन चुका था। आ, फिर हमने इसको टेस्ट करने के लिए हमारे बेटे पृथ्वी को दिया, तो उसका उसको इसका स्वाद बहुत पसंद आया। और जब हमने भी इसको टेस्ट किया तो हमें भी इसकी रेसिपी बहुत टेस्टी लगी। तो फ्रेंड्स, हम लोग आपके लिए ये सिंपल सिंपल बेक्ड रेसिपी लाते रहेंगे हमारे नए Philips OTG के साथ। So subscribe to our channel and like our video and please comment कि आपको हमारा नया अनबॉक्सिंग का तरीका कैसा लगा। So friends, thanks for watching and stay happy, stay well.